हेलो स्टुडेंट, आज हम लेसन नंबर टू, पेरिमेबल टु दा कॉंसिटुटुशन, इसकी एक्सिसाइज सॉल करेंगे इक्सिसाइज पर आ जाते हैं, फर्स्ट क्वेश्टन क्या है, फाइंड फॉलें वर्स इन दा ग्रीड ये नीची चार कोईश्टेन दिये वे, और इनके अंसर हम इसमे से ढून नहीं, ठीके? तो आम अंसर बता रहे चारों के, आप ये लिगलो 2nd, answer the following question, ये फोस्ट रोस्ट, ये दो जो क्वेश्टन है, ये दोनों के अंसर हम साथ में दे रहे हैं, आप लिगलो थर्ड और फोर्थ ये दोनों के अंसर हम बता रहे हैं यह लिख लो अब थर्ड, how should we make use of our freedom, write your views about it इसके लिए आप यह अंसर लिखो फोर्थ, explain the following concept फर्स, socialist state यह अंसर है, page number 68 पर है यह paragraph देखो, socialist state यहाँ पर bracket open करो, socialist state यह आप लिखेंगे till the end of the paragraph, यहाँ खतम हो जाता है hands of a few people, यहाँ bracket को close कर दो यह छोटे सा paragraph आपको लिखना है, यह आपका अंसर है second, equality, यह answer page number 74 है यह paragraph देखो, इधर equality का निचे वाले छोड़े paragraph पर आजाओ, it means that यहाँ से आपको लिखना है, यह पूरा आप लिखेंगे बाजुवाले page पर उपर आजाओ discrimination, यहाँ तक आपको लिखना है यहाँ तक answer है, यहाँ तक answer है close the bracket here third, sovinar state, इसका answer page number 68 पर है यह paragraph देख लो, sovinar state यह paragraph में इधर निचे आजाओ, यह green color की जो अब मार्की ने the word, यहाँ पर bracket open करो यहाँ से लिखते नहाँ आपको यह पूरा आप लिखेंगे निचे तक आजाओ, be half यहाँ से लेगे, यहाँ तक be half पर यह bracket को close कर दो यह पूरा आप लिखेंगे, यहाँ आपका answer है fourth equality of opportunity इसके लिए आप यह answer लिखें मैं कजी, stop the keywords in the premable, look for the meaning in the dictionary, prepare a chart in the following way ठीक है, यह keyword लिखना है, किस तरह हम प्रनॉम्स करेंगे उसका meaning लिखना है, तो हम बता रहे हैं, अब यह लिख लो ठीक है, आपका chapter यह complete हो गया, अगर वीडियो आपको helpful है, तो प्लीज इसको like, share and subscribe कीजी, thanks for watching